हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? चलिए बनाते हैं lauki ka raita. ये लौकी मेरे घर की रेसिपी है तो मैं ये रेसिपी आपके साथ से बहुत ही डिलीशियस लगती है। आपका जब भी सब्जी ना खाने का मन हो आप ये बनाएं। तो मैंने लौकी ले ली है, लौकी को मैंने छील के मैंने ग्रेट कर लिया है। ग्रेट करने के बाद फिर मैंने कढ़ाई ले ली, कढ़ाई में सारी लौकी डाल दिया है। इसमें कोई पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें ऑलरेडी ये पानी छोड़ेगा। तो इसको हम पकाएंगे, तब तक पकाएंगे तब तक ये भी लौकी बिल्कुल सॉफ्ट नहीं हो जाती है। बीच बीच में इसको चलाते रहें कि नीचे से जले ना। ये देखिए लौकी बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है। मैं चेक करके दिखाती हूँ, देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो गई है। अब इसको हम ठंडा करने के लिए रख देंगे। फिर हम एक बोल लेंगे। फिर मैंने एक बोल कर लिया है, ये थोड़ा खट्टा दही लिया है। अगर आपको खट्टा नहीं पसंद तो आप नॉर्मल ले, पर खट्टे में बहुत टेस्टी लगता है। फिर इसमें हम पानी डालेंगे। मैंने वन बोल के आसपास मैंने पानी लिया है। आपको रायता कितना गड्ढा खाना कितना पतला खाना वो अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। फिर अच्छे से मिक्स करेंगे, स्मूथ कर लिया है। फिर इसमें हम ब्लैक सॉल्ट, रॉक सॉल्ट डाल दिया है। ये भी अपने आप टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट डाल दीजिएगा। फिर अच्छे से हम मिक्स करेंगे। फिर हम जो हमारा लौकी हमने पकाया था वो बिल्कुल ठंडा हो गया है। फिर इसमें हम डालकर मिक्स करेंगे। ये lauki ka raita आप कभी भी बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप यकीन नहीं करेंगे, जब जब भी आप बनाएंगे तो आप मुझे ज़रूर याद करेंगे। ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स करी। मुझे लग रहा थोड़ा सा गड्ढा है तो मैंने थोड़ा सा पानी और डाला है। अब बिल्कुल परफेक्ट है। फिर हम इसमें तड़का लगाएंगे। इसमें मैंने सरसों का तेल लिया, थोड़ी सी हींग डाला है, फिर जीरा। जब जीरे का कलर चेंज हो गया तो इसमें ग्रीन चिली डाल दिया मैंने, दो से तीन कट करके। फिर करी पत्ता, सारी चीज़ों को अच्छे से पकाएंगे। फिर हम बंद, गैस बंद कर देंगे। फिर इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, ये टर्मरिक पाउडर। तेल ज़्यादा गर्म नहीं होने तो हल्दी जल जाएगी। फिर हम डाल देंगे इसमें अपने रायते में। फिर हम मिक्स करेंगे। बिल्कुल रेडी है हमारा रायता। इसको आप कैसे भी सर्व कीजिए, आप ठंडा या नॉर्मल टेम्परेचर में भी खा सकते हैं। बिल्कुल रेडी है। इसमें कोई सब्जी कोई दाल की ज़रूरत नहीं है। आप प्लेन पराठे के साथ भी खाइए।